नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज की क्लास में। आज हम लोग Minus सीखेंगे। Minus Subtract, जिसको इसका ये चिन्ह रहता है, ये देखिए इसको ऐसा लिखते हैं Minus. इसको बोलते हैं English में Minus, Subtract, या आप हिंदी में ऋण या घटाना। ठीक है, तो इसका ये ये चिन्ह रहता है। इसके पहले हमने प्लस देखा था। ठीक है, तो सेम मेथड और सेम टेक्निक हम यहाँ पे यूज़ करेंगे, लाइन खींच के या फिंगरों की मदद से कैसे Minus करते हैं। ठीक है, तो एक एक एग्जांपल लेते हैं कि हमको ये फोर बनाना है जिसमें से हमको Minus टू बनाना करना है, तो कितना बचेगा। तो Minus क्या घटाना कैसे रहता है कि हम लोग फॉर एग्जांपल हमारे पास चार बनाना थे या फोर बनाना थे, तो हमने दो बनाना फॉर एग्जांपल मंकी को दे दिए, तो अब हमारे पास कितना बचा देने के बाद, तो उसको Minus बोलते हैं। तो फॉर एग्जांपल हम लोगों के पास है फोर बनाना, तो यहाँ पे आप देखेंगे कि फोर बनाना है, वन टू थ्री फोर, तो ये फोर बनाना है Minus यहाँ पे टू बनाना है, तो कितने बचेंगे। तो कैसे काउंट करते हैं, वही अपना सेम पुराना मेथड कि फोर लाइन खींच लेंगे, वन टू थ्री फोर। अभी इसमें से अपने को क्या करना है, Minus टू करना है। Minus मतलब घटा देना है, तो इनको हटा देंगे, टू वैल्यू वन टू। तो अभी जो रिमेनिंग बचा वो आपका आंसर हुआ। तो क्या बचा, वन टू। तो क्या हुआ, four minus two equal to two. ठीक है, इसी को आप हाथ की मदद से भी कर सकते हो। तो आप क्या करिए, अपनी सारी फिंगर और थंब को बंद कर लीजिए और आप पहले फोर ओपन कर लीजिए। तो आपने फॉर एग्जांपल आपने ये ओपन करी वन टू थ्री फोर, आपकी ये बाकी अभी मुट्ठी बंधी हुई है। अभी इसमें से आपको क्या करना है, दो बंद करना है, मतलब दो घटाना है। तो आप सबसे पहले इसको बंद कर दीजिए, फिर ए वाली को बंद कर दीजिए और काउंट कर लीजिए जो बची हुई हैं। तो कितनी बची हुई हैं, वन टू। तो आंसर क्या हुआ आपका, हुआ टू। ठीक है, वैसे एक और एग्जांपल देख लेते हैं छोटे नंबरों का। तो सबसे पहले मैं किसी कोई बोलता है कि आपको एट Minus फोर करना है, तो अपन एट लाइन खींच लेंगे, one two three four five six seven eight. अभी इसमें से Minus क्या करना है, फोर, तो फोर को Minus कर देंगे, वन टू थ्री फोर, मतलब इनको हटा दिया, कट कर दीजिए। तो जो रिमेनिंग नंबर क्या बचा, वन टू थ्री फोर। तो अपना आंसर क्या आ गया, eight minus four equal to four. ठीक है, simple है ना। तो इसको याद रखिए, इसका ये चिन्ह ऐसा होता है Minus, और इसको Minus बोलते हैं, Subtract बोलते हैं, हिंदी में ऋण बोलते हैं, घटाना बोलते हैं। ठीक है, तो अभी एक नंबर देखते हैं थोड़े Big Number के लिए।
ठीक है, तो फॉर एग्जांपल एक नंबर अपन ने लिया twenty four, two four minus one two, तो अपने को क्या करना है, ट्वेंटी फोर में से माइनस ट्वेल्व करना है। ठीक है, तो अपना वही सेम रूल लगाएंगे, कौन सा जो प्लस में लिया था, कौन सा, हमेशा घटाते राइट से लेफ्ट की ओर जाते हैं। ठीक है, मतलब सबसे पहले हम इस नंबर को घटाएंगे राइट वाले को, एंड then उसके बाद लेफ्ट वाले को। तो अभी क्या, फोर माइनस टू, तो फोर माइनस टू क्या होता है, टू। अभी इस वाले नंबर को घटाएंगे, यहाँ पे क्या है, टू माइनस वन, तो टू माइनस वन क्या होता है, वन। तो अपना आंसर क्या आ गया, ट्वेल्व। ठीक है, simple है ना। अभी एक काम करते हैं, थोड़ा सा कठिन लेते हैं। अभी एक एग्जाम्पल है, जैसे अपना है thirty four minus twenty five. अपने को देख के ही लग रहा है कि थर्टी फोर बड़ा है माइनस ट्वेंटी फाइव, तो ऑब्वियसली ये घट जाएगा। लेकिन अपना जो रूल क्या है कि अपने को राइट से लेफ्ट में घटाते हुए जाना है। ठीक है, तो सबसे पहले अपन ने देख रहे हैं कि फोर माइनस फाइव, तो कुछ तो अपने को रॉन्ग लग रहा है, राइट, कि अपन बोलते हैं हम लोग फोर लाइन खींचेंगे और हम उसको फाइव से काटेंगे तो फोर तो यहीं कट जाएगी, फिर एक को क्या करेंगे। तो इसके लिए क्या करते हैं, ये इसके लिए एक नंबर उधार लेते हैं जिसको बोलते हैं बारो करना। तो क्योंकि थ्री तो ये नीचे वाले टू से बड़ा है, मतलब ट्वेंटी फाइव से थर्टी फोर बड़ा है, तो घटेगा तो ये तो पक्का है, लेकिन फोर से फाइव नहीं घटेगा क्योंकि ये छोटा नंबर है। तो अपन ये इससे क्या करेंगे, इससे एक नंबर बारो कर लेंगे। तो बारो करेंगे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, फोर्टीन, तो इसको आगे ऐसा लिख देंगे। तो अभी अपने पास क्या हुआ गया, फोर्टीन माइनस फाइव, ठीक है, तो क्या होगा अपना नाइन। आप लाइन की मदद से भी इसको काट सकते हैं। तो क्या हो गया, फोर्टीन माइनस फाइव नाइन। अभी यहाँ पे थ्री है, लेकिन आपको याद है हमने एक यहाँ पे उधार ले लिया, मतलब पहले इसके पास तीन थे, थ्री थे, हमने उससे एक उधार ले लिया था इस वाले नंबर ने, तो इसके पास तो कितने, दो ही बचे, टू बचे सिर्फ, राइट, क्योंकि पहले थ्री थे, एक इसने उधार ले लिया, तो कितने बचे, थ्री माइनस वन, तो कितने बचे, टू बचे। तो अभी यहाँ पे जो टू बचे हैं उसमें से ये नीचे वाली वैल्यू घटेंगे, तो two minus two equal to zero. Generally zero को लिखते नहीं है क्योंकि आगे लिखने का कोई मतलब नहीं, लेकिन आपको समझाने के लिए मैं जीरो लिख दे रहा हूँ। तो क्या हो जाएगा, जीरो नाइन, ठीक है, तो आंसर क्या हो गया आपका, नाइन। ठीक है, अभी थोड़ा और कठिन वाला लेते हैं, थ्री न, थ्री डिजिट का लेते हैं। अभी तक अपन ने वन का सीखा, टू का सीखा, थ्री का सीखा, अभी थ्री का सीख रहे हैं, राइट। तो अभी अपन लेंगे कि किसी ने बोला कि फाइव जीरो फोर, इसमें से माइनस आपको करना है टू जीरो टू, ठीक है, तो अपना सेम रूल, हमेशा ये रूल याद रखना है, राइट से लेफ्ट, सीधे हाथ की ओर से उल्टे हाथ की ओर जाके माइनस करना है। तो सबसे पहले क्या माइनस होगा, फोर माइनस टू। ठीक है, तो फोर माइनस टू होगा तो क्या बचा, यहाँ पे क्या बचेगा, टू। यहाँ पे क्या है, जीरो, यहाँ पे जीरो, क्योंकि ये बड़ा नंबर था तो अपने को इससे बारो करने की जरूरत नहीं पड़ी, उधारी लेने की जरूरत नहीं पड़ी, क्योंकि ये खुद ही बड़ा नंबर है, चार दो से बड़ा है। तो ठीक है, तो यहाँ पे क्या है, जीरो में से जीरो घटाएंगे तो कुछ भी नहीं है। यहाँ पे पाँच में से दो घटाएंगे, फाइव माइनस टू, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, थ्री। तो अपना आंसर क्या आ गया, three zero two, three hundred and two. ठीक है, अभी एक और एग्जाम्पल लेते हैं। ठीक है, इस वाले एग्जाम्पल पे अपन क्या करते हैं कि अपना जो वारो करने वाला है वो वाला एग्जाम्पल लेते हैं। ठीक है, तो हमेशा अपना फंडा क्या है, ये वाला रूल है कि मैं राइट साइड से लेफ्ट की ओर घटाते हुए जाऊंगा। ठीक है, तो सबसे पहले वैल्यू क्या है, सिक्स माइनस फाइव, सिक्स तो बड़ा है फाइव से, राइट, तो ऑटोमेटिक माइनस हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। वही अपन सिक्स लाइन खींचेंगे, six and minus five, one two three four five, one remaining, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, वन। अभी देखिए यहाँ पे क्या है, टू माइनस फोर, अभी टू सौ फोर से छोटा है, राइट, तो अपन डायरेक्ट नहीं घटा सकते, तो अपने को क्या करना पड़ेगा, ये जो बड़ा नंबर है उसके आगे वाला जो भी है उससे अपने को वारो करना पड़ेगा। तो हमेशा वारो कितना करते हैं, वन करते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे आप लिख देंगे वन, यहाँ वारो किया तो यहाँ पे क्या हो गया, ये हो गया ट्वेल्व माइनस फोर, करेक्ट। ये फोर को ट्वेल्व में से माइनस करेंगे तो यहाँ पे क्या आ गया, एट आ गया, करेक्ट। ट्वेल्व माइनस फोर कितना होता है, एट। अभी इसको ही हमेशा रिमेम्बर रखना है कि इसने कहीं इसको उधार दिया है, तो पहले इसके पास कितने थे, थ्री थे, वन टू थ्री, और उसने एक उधार दे दिया था ये वाले को, तो इसके पास अभी कितने हैं, दो हैं। तो आप या तो आपके पास कॉपी पेन पे कर रहे हो तो यहाँ पे आप लिख दीजिए टू, समझने के लिए कि इसके पास अभी टू ही बचे हैं। तो जो अपने को नेक्स्ट वैल्यू माइनस करनी है वो करनी है टू माइनस टू, तो क्या हो जाएगा, जीरो। जीरो को लिखते नहीं है लेकिन आपको समझाने के लिए मैं लिख रहा हूँ। तो अभी इसका आंसर क्या आ गया, एट्टी वन। ठीक है, यही सेम मेथड से आप कितना भी बड़ा नंबर रहेगा उससे माइनस करना रहेगा तो आप आसानी से माइनस कर पाएंगे। ठीक है, क्लियर है ना। ये दोनों एग्जाम्पल आपने देखे थे, अपन ने देखा था माइनस का चिन्ह क्या रहता है, माइनस को क्या बोलते हैं, माइनस भी बोलते हैं, Subtract बोलते हैं, ऋण घटाना। कैसे घटाते हैं, फोर बनाना है, उसमें से दो बनाना आपने किसी को दे दिए तो आपके पास कितने बचे, तो इसमें से उसको माइनस कर देते हैं। ठीक है, ऐसे four minus two equal to two. ठीक है, तो अभी अपना हो गया माइनस हो गया है, प्लस हो गया है। अभी आगे वाले वीडियो में अपन सीखेंगे गुणा, मल्टीप्लिकेशन एंड डिवीजन। तो उसके लिए मैंने लास्ट वीडियो में भी बोला था कि टेबल बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो जो मल्टीप्लिकेशन की टेबल रहती है वो आप कम से कम नाइन तक तो याद कर ही लीजिए, क्योंकि वन और टेन और फाइव ये तो बहुत सिंपल है। आप देखेंगे ना, मैं आपको ट्रिक बताऊंगा और आपको बताऊंगा कि कैसे याद करना है, तो आप इनको रट लीजिए। ये आपको लाइफ टाइम आगे चल के हर जगह आपको ये तो काम आने ही वाली हैं। कोई सा भी मल्टीप्लिकेशन करेंगे, डिवीजन करेंगे, आपको टेबल तो लगने ही वाला है, ठीक है। तो आप इसको धीरे धीरे करके एक दिन आप टू का करिए, एक दिन थ्री का करिए, और इसके आगे मैं जब इसके एक वीडियो बनाऊंगा जिसमें आपको एक्सप्लेन करूंगा क्या होता है टू इंटू फोर एट क्या होता है, टेन क्यों नहीं होता, तो उस हिसाब से मैं आपको बताऊंगा। तो आपको उस समय आप याद रहेगा तो आपको इजी रहेगा, समझ जाएंगे, ठीक है। तो आपको वन से लेके टेन तक का ये टेबल याद रखना है, जो कि मल्टीप्लिकेशन एंड आगे वाले जो अपने वीडियो आएंगे, क्योंकि अपने धीरे धीरे टफ होते जाएंगे, थोड़ा कठिन करते जाएंगे अपन लोग, राइट, क्योंकि अपन क्लास टू से टेन तक का पूरा सिलेबस करेंगे, ठीक है। तो जो बेसिक फंडा है वो अपन सीखेंगे, ठीक है। यदि आपने पहले वाला वीडियो नहीं देखा है तो मैं जो अपना ये वीडियो है हमेशा उसके नीचे प्रीवियस जो पहले वाला वीडियो है उसका लिंक डाल देता हूँ, और आगे वाले वीडियो जो आने वाला है उसका लिंक भी रहेगा, ठीक है। तो आपने वो नहीं देखा है तो सबसे पहले मैं रिकमेंड करूँगा, सबसे पहले हमेशा सीक्वेंस में जाइए, क्योंकि कुछ मेथड जो है मैं पहले वाले वीडियो में बनाया हूँ, बताया हूँ, तो मैं इसमें नहीं बताता हूँ वो जनरली। तो इस तरह से आप पूरे वीडियो देखते जाइए, ठीक है। और आपके पास कोई भी डाउट है, कुछ क्वेश्चन है, तो आप नीचे कमेंट में लिख के आप हिंदी में, English में, किसी भी लैंग्वेज में आप लिख सकते हैं। कोई भी डाउट हो, आपको लगता है कि मैं कुछ ज़्यादा स्पीड पे जा रहा हूँ या स्लो जा रहा हूँ, या ज़्यादा English यूज़ कर रहा हूँ या ज़्यादा हिंदी यूज़ कर रहा हूँ, या मैं हिंदी में नहीं बोल रहा हूँ वन टू थ्री फोर फाइव को, क्योंकि आजकल स्कूलों में हर जगह मैं देखा हूँ कि हर जगह एटलीस्ट English के वन टू थ्री तो यूज़ करते हैं आजकल, एक दो तीन चार वो बंद हो गया है। लेकिन जब आप टेबल याद करेंगे तो आप उसको हिंदी में भी कर सकते हैं, आप याद कर सकते हैं जैसे टू टू या फोर जैसे English में कहते हैं तो आप बोल सकते हैं दो दूनी चार। तो सिर्फ आपको कन्वर्ट करना रहेगा, अपने दिमाग में कन्वर्ट करके आपको मालूम रहेगा कि टू इंटू टू क्या होता है, ठीक है। तो वो प्रॉब्लम नहीं आएगी, ठीक है। तो आजकल तो सभी जो स्कूल के छोटे बच्चे हैं क्लास टू से ही अपना English वाली टेबल या English में ही ये सीखते हैं, मतलब टीचर लोग उसको हिंदी में पढ़ाते हैं लेकिन two into two, two into three इस तरह का ही सिखाते हैं, ठीक है। चलिए ओके, धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।